हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल मैं भी IAS पर। दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं मेंस के पेपर GS वन को, और ये पेपर है uppcs में पूछा गया है और 2023 का है दोस्तों। तो हम सबसे पहले देखेंगे कि मेंस में पेपर कैसा होता है, उसमें किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि जब हम ये सब जानेंगे तभी हम क्या कर सकते हैं, उसी फॉर्मेट में अपनी तैयारी कंटिन्यू रख सकते हैं। तो ये 2023 का पेपर है और ये कितने मार्क्स का होता है, तो ये 200 मार्क्स का होता है। जीएस में चार पेपर होते हैं मेंस में। तो ये पहला पेपर है, GS वन है, और इसमें तीन घंटे का आपको टाइम मिलेगा और इसमें टोटल 20 प्रश्न होते हैं और खंड आ में होते हैं 10, जिनके प्रत्येक उत्तर की शब्द सीमा कितनी होती है, 125 होती है। खंड बा में 10 प्रश्न होते हैं जो दीर्घ उत्तरीय होते हैं, जिनके प्रत्येक उत्तर की शब्द सीमा 200 निर्धारित करी गई है। और सभी प्रश्न क्या होते हैं, करने अनिवार्य होते हैं। प्रत्येक भाग के लिए नियत अंक उसके सामने दिए होते हैं कि वो 10 नंबर का है या फिर 20 नंबर का है क्वेश्चन। और प्रश्नों में इंगित शब्द सीमा को ध्यान में रखें, यानी कि 125 शब्द कहा गया है तो 125 ही हो, उससे ज़्यादा बड़ा क्वेश्चन नहीं होना चाहिए। और उत्तर, उत्तर पुस्तिका में खाली छोड़े गए कोई प्रश्न के भाग को पूर्णतः काट दें। ये देखिए, ये वही सब निर्देश हैं जो इंग्लिश में दिए गए हैं, आप इनको भी पढ़ सकते हैं अगर पढ़ना चाहें। तो हम सबसे पहले देखेंगे हमारा जो GS वन होता है उसमें क्वेश्चन किस टाइप के पूछे गए हैं। तो जो हमारा पहला क्वेश्चन है इसमें दिए हैं वैदिक साहित्य का परिचय दीजिए। देखिए फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन ज़्यादा टफ नहीं है, अगर आपने एंशिएंट हिस्ट्री अच्छे से पढ़ी है तो क्या कर सकते हैं आप इजीली इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। आपको बेसिकली केवल जो वैदिक साहित्य था उसके बारे में लिखना है। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, आधुनिक शिक्षा में सर सैयद अहमद खान के योगदान पर एक टिप्पणी लिखी है। आपको लिखना है, जैसे कि देखते हैं जो मुस्लिम अलीगढ़ यूनिवर्सिटी थी वो उसकी स्थापना कौन करते हैं, सर सैयद अहमद खान जी करते हैं। उनके बारे में लिखना है कि उन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में क्या-क्या अपने योगदान दिए हैं, उन सभी का क्या करना है, वर्णन करना है। तो ये भी इतना कठिन प्रश्न नहीं है, आप इजली इसका आंसर कर सकते हैं। तीसरा प्रश्न देखते हैं, स्वतंत्रता प्राप्ति के उपरांत भारत के एकीकरण में सरदार पटेल की भूमिका का विवेचन कीजिए, विवेचना कीजिए। तो आपको लिखना है सरदार पटेल क्या करते हैं, बासठ, पाँच सौ बासठ रियासतों का एकीकरण करते हैं। तो उसी के संदर्भ में आपको लिखना है उसमें सरदार पटेल जी की क्या भूमिका थी। अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रवाद भारत के विकास में किस प्रकार की बाधाएँ उत्पन्न कर रहा है। तो आप देखना है अभी जैसे कि हाल ही में क्या देख, देखने को मिलता है, पंजाब वाले अपना एक अलग क्षेत्र घोषित करने की बात करते हैं, खालिस्तान जिसको कहते हैं। और हर राज्य क्या कर रहा है, अपने अलग-अलग क्षेत्र को वो अलग करना चाहता है। तो क्या करते हैं, उसी, उसी को क्या बोलते हैं, क्षेत्रवाद बोलते हैं, क्योंकि वो क्या करते हैं, अपने क्षेत्र की प्राथमिकता को दिखाना चाहते हैं, इसलिए वो क्या करते हैं, सरकार से अलग-अलग मांगे करते हैं। तो भारत में क्षेत्रवाद के विकास में किस प्रकार की बाधाएँ उत्पन्न कर रहा है, तो आपको लिखना है कि जो क्षेत्रवाद का बढ़ता प्रभाव है ये डेवलपमेंट में किस प्रकार अपना प्रभाव डाल रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेरोजगारी भारत में व्याप्त निर्धनता का एकमात्र कारण है, टिप्पणी कीजिए। देखिए जैसे आप देख रहे हैं अभी अनएम्प्लॉयमेंट इतना ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, उससे क्या हो रहे हैं, लोगों के पास रोज़गार नहीं है तो उनके पास खाने के इतने अच्छे संसाधन भी नहीं है, जिससे क्या हो रही है, निर्धनता व्याप्त होती जा रही है। तो आपको उसी के बारे में थोड़ा डिस्क्राइब करके लिखना है। अगला प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर हम छः देखेंगे। क्वेश्चन नंबर छः क्या है, क्या आप सहमत हैं कि भारत की महिलाओं के प्रति अपराध में वृद्धि हो रही है? तो आपको लिखना है कि क्या सच में ऐसा लगता है महिलाओं के प्रति जो अपराध हैं उनमें वृद्धि होती जा रही है। आप देखिए प्रत्येक राज्य में जो महिलाओं के प्रति अपराध के आंकड़े हैं वो क्या होते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं। कई कई राज्यों में क्या है अपराध की थोड़ा कम देखे जा रहे हैं और कहीं कहीं क्या हो रही है सबसे ज़्यादा वृद्धि हो रही है। पंजाब हो गया, दिल्ली हो गया, महाराष्ट्र हो गया, इन राज्यों में अपराध बढ़ते दिखते रहे दिख रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, महासागर संसाधनों का भंडार है, संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। Ocean are the store house of resources, write a short note. आपको लिखना है महासागर में क्या है सबसे ज़्यादा संसाधन पाए जाते हैं, तो आपको उन्हीं का क्या करना है, वर्णन करना है, कौन कौन से संसाधन पाए जाते हैं, कितनी मात्रा में पाए जाते हैं, उन्हीं सब के बारे में आपको लिखना है। बेसिकली इतना टफ क्वेश्चन नहीं है। अगला क्वेश्चन है, कृषि में मृदा प्रोफाइल एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, क्या आप सहमत हैं? तो soil profile plays an important role in agriculture, do you agree? आपको सबसे पहले क्या लिखना है, कृषि में मृदा प्रोफाइल, सबसे पहले मृदा प्रोफाइल लिखेंगे और फिर इनका दिखाएंगे कि कृषि में इसका क्या महत्व है। बस बेसिकली आपको इतना ही लिखना है, 125 शब्दों में लिखना है, इतना टफ क्वेश्चन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, दक्षिण एशिया में रोहिंग्या शरणार्थी पर प्रकाश डालिए। तो आपको रोहिंग्या शरणार्थी कौन है और दक्षिण एशिया में कौन कौन से क्षेत्रों में इनका निवास स्थान है, इन्हीं सब चीज़ों का वर्णन करना है। क्वेश्चन नंबर टेन है, नौ नंबर चैनल के सामरिक महत्व का पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। आपको नाइन जो चैनल है, नाइन डिग्री चैनल, उसके बारे में क्या करना है, लिखना है बेसिकली। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अब देखिए ये खंड बी आ गया है, खंड बा जिसे कहते हैं। तो इसमें देखिए ये कितने आ, उसका होता है, तो ये बारह मार्क्स का होता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, इसमें क्या लिखा है, नागर शैली के मंदिरों की वास्तुकला विशेषताओं का वर्णन कीजिए। आपको लिखना है कि नागर शैली, सबसे पहले लिखना है नागर शैली क्या है, कहाँ पे सबसे ज़्यादा विकसित हुई है, और फिर इसकी मंदिर वास्तुकला के बारे में क्या करना है, वर्णन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन ने अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के वैचारिक आयामों को रेखांकित कीजिए। आपको बताना है कि अंडरलाइन आइडियोलॉजिकल dominance of the uprising of 1857 revolution dimension sorry. तो आपको क्या करना है, 1857 के जो वैचारिक आयाम थे, किन कारणों से क्या हुआ, क्रांति का आरंभ हुआ, उसमें जो वैचारिक आयाम थे वो क्या क्या थे, उन सभी का वर्णन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जर्मनी के एकीकरण में बिस्मार्क की भूमिका का मूल्यांकन कीजिए। यानी कि जो जर्मनी का एकीकरण हुआ उसमें बिस्मार्क ने किस प्रकार की अपनी भूमिका निभाई है, उस चीज़ का क्या करना है, वर्णन कीजिए। देखिए आप एकीकरण से दो प्रश्न पूछे गए, एक भारत के संदर्भ में सरदार पटेल जी से प्रश्न आया है, और जब वर्ल्ड हिस्ट्री को देखेंगे तो उसमें जर्मनी से रिलेटेड बिस्मार्क से क्वेश्चन पूछा गया है। तो क्या है, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कोरोना महामारी काल में भारतीय संस्कृति ने विश्व को किस प्रकार से प्रभावित किया है। आपको लिखना है कि जो इंडियन कल्चर है उसने किस प्रकार वर्ल्ड को प्रभावित किया है। अगला क्वेश्चन है, महिला सशक्तिकरण में महिला संगठनों की भूमिका का मूल्यांकन कीजिए। Evaluate the role of women organisation in women empowerment. आपको देख, देखने को मिलेंगे हाल ही में कितने सारे ऑर्गेनाइजेशन खुल रहे हैं जो किससे related, related to women empowerment, महिला सशक्तिकरण से रिलेटेड है। तो आपको बताना है कि उन एनजीओ जो होते हैं उनका क्या महत्व है महिला सशक्तिकरण में। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन हम देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या कह रहा है, शहरीकरण की प्रक्रिया में समाज के लिए विकास या विनाश है। आपको बताना है कि जो शहरीकरण की प्रक्रिया बढ़ती जा रही है ये हमारे समाज के लिए एक विकास है या फिर विनाश का कारण बनता है जा रहा है। देख रहे हैं हम जब शहरीकरण जैसे जैसे बढ़ते जा रहा है हम क्या कर रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर रहे हैं, घरों का निर्माण कर रहे हैं, उसके कारण जो प्रकृति है उसका कहीं ना कहीं ह्रास होता जा रहा है। तो उन सभी चीज़ों का वर्णन करना है आपको, बेनिफिट्स बताने हैं और क्या-क्या इसके हानियाँ हैं वो भी बतानी है। भारत में आंतरिक मानव प्रवास के कारणों एवं परिणामों की व्याख्या कीजिए। आपको बताना है कि भारत में आंतरिक मानव प्रवास के कारण एवं परिणाम क्या हैं। आंतरिक जो मानव प्रवास हो रहा है वो किन कारणों से हो रहा है और इनका क्या जो रिजल्ट है, परिणाम है वो आ रहा है। क्वेश्चन नंबर एटीन है, भारत में एल नीनो और दक्षिण पश्चिम मानसून के बीच संबंधों की व्याख्या कीजिए और उनके कृषि पर प्रभाव बताइए। देखिए फ्रेंड्स, एल नीनो से क्वेश्चन आप देखेंगे अगर 2023 में प्रीलिम्स में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है तो ये टॉपिक हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसको अच्छे से पढ़िएगा। क्वेश्चन नंबर 19 क्या कह रहा है, शीतोष्ण चक्रवात पर एक टिप्पणी की लिखिए, यह भारत को किस प्रकार से प्रभावित करता है, कैसे प्रभावित करता है। आपको बताना है टेम्परेट साइक्लोन क्या होते हैं और ये क्या करते हैं, कैसे भारत को प्रभावित करते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 क्या है, भारत की खनिज विकास नीति की व्याख्या कीजिए। आपको क्या करना है, मिनरल डेवलपमेंट पॉलिसी को एक्सप्लेन करके लिखना है बेसिकली। देखिए आप पेपर तो काफ़ी इजी लग रहा है, इजी भी आता है, बस आपको अच्छे से टॉपिक करने होंगे, टॉपिक अच्छे से पढ़ना होगा, कॉन्सेप्ट अगर अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप क्या कर सकते हैं, ईजिली इनका आंसर दे सकते हैं, इतना टफ नहीं है। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा है आपको, अगर अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.